बच्चों, एक बात ध्यान से सुनना। जीवन में बहुत सारी कठिनाइयाँ होती हैं जो आपके जीवन में आपको आगे बढ़ने से रोकने का काम करेंगी, ठीक है? मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात बताता हूँ, छोटी सी कहानी बताता हूँ जो मेरे साथ ही घटित हुई। आपको मैं बताता हूँ कि मैं एक राजनीतिक दल को समर्थन करता हूँ। भाई ठीक है, सबकी अपनी आइडियोलॉजी है, मैं आपको प्रमोट नहीं कर रहा उसको, लेकिन मैं एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता था जिसकी वजह से मेरे साथ एक बहुत बुरी घटना हुई। मैं कानून के बहुत बड़े पंगे में उलझा, बहुत सारी चीजें हुई। कुछ लोगों ने स्टूडेंट्स का सहारा लेके राजनीति खेलने का काम किया। मैं किसी को दोष नहीं दे रहा हूं। उन लोगों ने हमें गिराने की बहुत कोशिश की। उन लोगों ने यह पूरी साजिश रची कि भैया इसकी कोचिंग ही बंद करा देते हैं। मतलब मेरे पीछे इतना मजबूती से पड़ा गया कि यह प्लान किया गया कि इसकी कोचिंग ही बंद करा देते हैं। बहुत नेगेटिविटी फैलाई गई, बहुत बच्चों के बीच नेगेटिविटी फैलाई गई। इवन कुछ राजनीतिक लोगों के साथ, कुछ राजनीतिक कुछ कोचिंग के क्षेत्र के हमारे जो प्रतिद्वंदी हैं, <coughs> जिन्हें यह लगता था कि इनका क्वालिटी में तो मुकाबला नहीं किया जा सकता, तो उन्होंने हमारे नाम को खराब करने का काम किया, उन्होंने बच्चों के बीच हमारे बारे में गलत बोलने का काम किया। लेकिन आपको पता है, हमारा बहुत बड़ा बच्चा जो हमें बारीकी से जानता था, वो हमारे साथ डटा रहा, वो हमारे साथ मजबूती से खड़ा रहा। उस बच्चे ने हमारे साथ अपना प्यार बनाए रखा। और उस बच-, देखिए, यदि आप निष्ठा से काम करते हैं, मैंने अपने पांच साल एजुकेशन को दिया था, मैंने अपना पांच साल एजुकेशन को दिया था, उसके बदले में मुझे बच्चों, बच्चों का वो प्यार मिला कि पूरा का पूरा प्रशासन राजनीतिक रूप से लेकर और हर लेवल तक, मैं किसी पर आरोप नहीं लगा रहा हूं अभी एट प्रेजेंट, क्योंकि मेरा मकसद राजनीतिक लोगों से दुश्मनी लेना नहीं है, प्रशासन से दुश्मनी लेना नहीं है, <coughs> लेकिन मैं इस दर्द को अपने अंदर दबाए बैठा हूं। मैं आपको बताऊं कि कुछ लोगों ने हमारे ऊपर इतने हमले किए कि जैसे इनको नेस्तो नाबूद कर देंगे। उन्होंने एक बार यह सोचा कि इनको पूरी तरह खत्म कर देंगे, लेकिन बच्चों, मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता, ईमानदारी से लड़ने का कोई विकल्प नहीं होता। और आज हम इतनी मजबूती से खड़े हैं कि आज हम उन कोचिंग के प्रतिद्वंदियों से भी आगे हैं। मैं आपको बताता हूं, एसएससी के एक एक बैच में हम सौ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ बच्चे पढ़ाते हैं।
जो कि इस टाइम पर, जो एक बहुत क्रूशियल टाइम है, इंग्लिश के एक एक बैच में 200 200 250 250 300 300 बच्चे हम पढ़ाते हैं, जो हमारे पैरेलल कॉम्पिटिटर कोचिंग में किसी की भी औकात नहीं है। पटवारी के बैच हमारे डेढ़ सौ डेढ़ सौ, दो सौ दो सौ बच्चे मतलब हर सप्ताह अलग अलग बैचेस में एडमिशन होते हैं। तो ये सब मेहनत से, जज्बे से खड़ा करना पड़ता है। लेकिन।